मित्रों चराचर जगत का राजा आदित्य यानि सूर्य स्वैम में सबसे शक्ती शाली प्लानेट है मैं आज आपको रविवार के दिन संडे के दिन ये बताने जा रहा हूं कि किस प्रकार सूर्य आपका जीवन भरेगा खुशियों से तो बने रही है मेरे साथ और देखते रही है आपका राशीपल मित्रों नमस्कार मैं हूँ आपका अपना आपका अजीज आपका कमल नंदलाल और मैं लेकर आया हूँ आप सभी के लिए पंजाब केसरी के नए यूट्यूब चैनल कुंडली टीवी का खाश शो आपका राशीपल इस शो के जरीए रोज मैं आपको आपके भविश्य से चुड़ी सटीक जानकारी देनी की कोशिश करता हूँ आज किसकी किसमत का सितारा चंकेगा क्या है आपका लखी नंबर क्या है आपका लखी कलर आज आज किसका दिन बन जाएगा सुहाना और किसकी बात होगी पकी और भी बहुत कुछ है आज तो आईए चलते हैं और शुरू करते हैं सिलसिला राशी फलका और सब सब पहले बात करेंगे मेश राशी की एरीज यानि की मेश आज आज आप जिस भी काम में हाट डालेंगे मेश राशी वालों वो काम 100% पूरा होगा स्टूडेंट्स के लिए भी टाइम अच्छा है पढ़ाई में मन लगा रहेगा जीवन में नए मुकाम हासिल करने में सकसे जरूर मिलेगी फॉरें या किसी दूर स्थान से गुड नियूज भी मिल सकती है इस राशी की लेडीज का जादा तर समय आज पूजा पार्ट में गुजरेगा ब्लू है आज के लिए आपका लखी कलर और पूर है आपका लखी नमबर बात करेंगे वरिश यानी कि टॉरिस की टॉरिंस आज आपकी किस्मत आपका पूरा साथ देने जा रही है प्रॉपर्टी खरीदना अगर चाहते हैं तो टाइम अच्छा है इस राशी की फीमेल्स के लिए समय बहुत अच्छा है नौकरी की तलाश कर रहे हैं लोगों के लिए जॉब के नए ओफिर्स मिल सकते हैं कोई अच्छा न्यूज भी आज आज आपको आपका मूड समार सकता है यलो है आज के लिए आपका लखी कलर और नाइन है आपका हल लखी नमबर बात करेंगे मिथुन राशी यानि की जमिनाए आज दूसरों पर डिपेंडेंट होने के बारे में सोचेंगे पर हो नहीं उपाएंगे बड़ों का जो उमीद है आप पर उस पर खरा जरूर उतरने के कोशिश करें स्टूडेंट्स को सकसेज भी मिलेगी लवमिट के साथ कहीं भार घूनने जा सकते हैं टीचर्स को आज अपने स्टूडेंट्स के लिए कोई तूफा भी मिल सकता है जिससे आपका मन हैपी हैपी रह सकता है आज के लिए आपके लखी कलर है ग्रीन और लखी नंबर है सेवन बात करेंगे करकराशी यानि की कैंसर कैंसरियंस आज नए प्रोजेक्ट पर आप काम शुरू कर सकते हैं लाइफ पाटने के साथ कहीं आज दूर भूनने का प्लान भी बन सकता है वाद विवाद से दूर रहें दोस्तों से हर संभव आपको मदद मिलेगी इस राशी की लेडीज के जीवन में कुछ मधूर बदलाव आने वाला है साथी के साथ पाटने के साथ आज कुल यादगार पल बिता सकेंगे आप बिजनस में थोड़ा नुकसान होने की आशंका है आज आप डेटिंग पर भी जा सकते हैं औरेंज है आज के लिए आपका लखी कलर सेविन है आपका लखी नंबर बात करेंगे सिंग राशी यानि की लियों की लियन्स आज आपकी जिवान पर सरस्वती का वास है आप अपनी वानी से दुश्मनों को भी अपना बना सकते हैं अगर आप नई प्रॉपर्टी के सेल परचेस करना चाते हैं तो दिन परफेक्ट है इस राशी की फीमेल्स के लिए शमय भावत सुभ है सर्विसमेन का वर्क प्लेस पर मान सम्मान बढ़ेगा आज आपको फोन या इमेल के जरीए कोई गुड नियूज मिल सकती है वुज़र्ट लोग अपनी सेहत के लिए थोड़ा साधान जरूर है ब्राउन है आज के लिए आपका लखी कलर और थ्री है आपका लखी नमबर बात करेंगे छटी राशी कन्या यानि कि वर्गो की वर्गो दिन आज कुछ मिला जुला रहेगा खर्चों के साथ साथ प्रॉफिट भी वड़ सकते हैं आज थोड़ा सा लव मेट को टाइम दीजे उसे भाहर गुआने ले जाएए यह जरूरी भी है आपके रिलेशन्शिप के लिए फैमिली से आपको आज सपोर्ट जरू मिलेगा लेकिन फैमिली के साथ साथ प्यार के साथ साथ अपने वर्क को भी थोड़ा सा टाइम दीजे उसकी इंपॉर्टन समझे आज आप पूरा दिन कहीं न कहीं जरूर लजे रहेंगे आज के लिए लखी कलर है गरे और आपका लखी नमबर है सेवन बात करेंगे तुला राशी यानि की लिबरा की लिबरंस फैनेशल कंडीशन मजबूत होगी आजागी इस समय खर्चे हमेक्षा की अपेक्षा कुछ कम जरूर होंगे बेवज़े विरोधियों से जाकर बिलकुल भी न भढ़ें किसी से बाचीत करने में थोड़ा सा अलर्ट रहें आपका परोटिकल कॉंटक्ट बढ़ेगा इस राशी की लेडी आज शॉपिंग करने में विजी रहेंगी इसके अलावा अपने घर के बच्चों को कपड़े गिफ्ट करें आज के लिए आपका लखी कलर है पपल और लखी नंबर है पन बात करेंगे स्कॉर्पियो यानि की वरिष्चिक राशी की वरिष्चिक राशी वालों क्रिटिव कामों में तेजी आ सकती है आपके बिजनस में बढ़ोत्री हो सकती है स्टूडेंट्स अपने इंट्रेस्ट को फॉलो कर सकते हैं वर्क प्लेस पर बॉस से जंकर तारीफ मिलेगी आपको फैमली प्लानिंग के बारे में भी आप सोच सकते हैं आज शिव शंकर के मंदिर में जाकर शिव चालिसा का पार्ट करें विशेश फाइदा होगा आपको नौकरी मिलने के संभावना भी बढ़ सकती है मजिंटा है आज के लिए आपका लखी कलर और सेविन है आपका लखी नमबर बात करेंगे धनू यानि की सेचिटेरियस की सेचिटेरियन्स आज पूरा दिन बिजी रहेंगे आप काम का बोज बहुत ज़ादा बढ़ जाएगा लेकिन इवनिंग में फैमिली के साथ अच्छा टाइम स्पेंट करेंगे किसी शादी की पाटी में जा सकते हैं शेक्षा गहन कर रहे हैं लोगों के लिए समय अच्छा है हर काम को समझदारी से करने में आपके लिए फाइदा ही फाइदा है बस किसी ब्रहमन को आज एक समय का भोजन जरूर करवाएं इश्वर का आशिरवाद आपके साथ होगा ब्लाक है आज के लिए आपका लगी कलर बन है आपका लखी नमबर बात करेंगे मकर राशी की मकर राशी वालों यानि की केप रिकॉन आज आपको अपनी मेहनत का पूरा फल मिलने वाला है आपका पॉजिटिव बिभार आपको हर फील्ड में सक्सेस दिलाएगा इस राशी की लीडीज को आज धनलाब की प्रबल संभावना है शाम को आप पूरी फैमली के साथ कहीं बाहर डिनर पर जा सकते हैं तबियत बिगड सकती है बच्चों का भरपूर प्यार भी मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है वाइट और लखी नंबर है एट बात करेंगे कुम्भ राशी यानि के अक्वाइरियंस की अक्वाइरियंस आज व्यवसाय बहुत अच्छा चलने वाला है आपका जॉब वालों के लिए भी आज का दिन ठीक ठाक है बहुत जल्दी ही कोई नया महमान ना आपके घर खुश्यों की दस तक देगा दूसरों की भावनाओं की कदर करेंगे इस राशी के प्रॉपर्टी डिलर्स को आज विशेश फायदा होने वाला है फैमली के सयोग से आज किसी अधूरे काम को भी पुरा करेंगे पिंक है आज के लिए आपका लखी कलर और फाइप है आपका लखी नंबर बात करेंगे मीन राशी यानि की पाइसेस की पाइसेंस आज क्रियेटिव कामों में तेजी से आगे बढ़ेंगे बिजनेस में बढ़ोत्री होगी स्टूडेंट्स अपने इंट्रेस्ट को फॉलो करेंगे और वर्क प्लेस पर बहुत से जम कर तारीफ मिलेगे आपको फैमिली प्लानिंग के बारे में भी सोच विचार कर सकते हैं और आज बेरुजगार जो हैं अनेम्पलॉइड हैं उन्हें भगवान शंकर के मंदिर में जाकर पूजा अर्चना करनी चाहिए मजिंटा है आज के लिए आपका लखी कलर और एट है आपका लखी नंबर तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही कल आपसे फिर मुलाकात होगी आपका भविश्य बताने के लिए आपकी राशी का भविश्य बताने के लिए तब तक कमल नंदलाल को इजाज़त दीजिए आपका दिन शुब हो, मंगल मैं हूँ, इसी के साथ एक खास बात और अगर आपको कोई समस्या है, कोई ऐसी परिशानी है, कोई ऐसी प्रॉबलम है जिसका solution आपको नहीं मिल रहा है, तो आप जो वीडियो मेरा देख रहे हैं, उसके भीचे comment box में अपनी birth detail के साथ साथ अपना contact number लिखना बिलकुल भी न भूलें मैं सीधे आपको contact करूँगा, और सबसे जरूरी बात हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब और शेयर करना बिलकुल भी न भूलें नमस्कार